Hello friends, I am Bhavya here. Welcome to our YouTube channel Baby Health Guide. तो आज की इस baby Health वीडियो में हम बात करेंगे बोतल फीडिंग के बारे में, कैसे आप अपने नवजात शिशु को बोतल फीडिंग कराएं। So in today's video I will tell you how to formula feed your newborn baby. So have a look on my video. अपने शिशु को स्तनपान कराना है या पाउडर के दूध की बोतल फीडिंग करानी है, यह फैसला आपका निजी फैसला है। हालांकि जन्म के छह महीने तक बच्चे को मां का दूध ही पिलाना चाहिए। नवजात शिशु के लिए दूध पाउडर का उपयोग करने से पहले यह ध्यान रहे कि इसकी एक खास मात्रा होती है और इसे कैसे बनाना है आदि दूध के डिब्बे पर निर्देश पढ़ने के बाद ही शुरू करें। बोतल फीडिंग करने से पहले इन बातों का ध्यान ज़रूर रखें। टिप नंबर वन, बोतल को उबले पानी से धोएं। उबले पानी से साफ नहीं की गई बोतल या गलत मात्रा में दूध का पाउडर मिलाने से बच्चा बीमार हो सकता है। टिप नंबर टू, हर तीन घंटे पर शिशु को बोतल फीडिंग ज़रूर कराएं या जब बच्चे को भूख लगे तब उसे बोतल फीडिंग कराएं। टिप नंबर थ्री, भूल कर भी बोतल में बचे दूध को फ्रिज में ना रखें और उसी दूध को दोबारा ना पिलाएं। हर बार ताज़ा बना हुआ दूध ही बच्चे को पिलाएं। टिप नंबर फोर, शिशु को बोतल फीडिंग हमेशा 45 डिग्री के कोण में रख कर पिलाएं। ध्यान रहे बोतल खाली होने पर बच्चा हवा तो नहीं चूस रहा है। तो यह सब थी बोतल फीडिंग कराने की tips. तो अगर आप भी अपने नवजात शिशु को बोतल फीडिंग कराते हैं तो इन बातों का ध्यान ज़रूर रखें। So this much is for today and I will be back with more baby health videos for you. अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। And please do not forget to subscribe our channel Baby Health Guide for more such videos. Till then take care of your newborn baby. Bye.